पाठ ग्यारह, काल। क्रिया का सीधा संबंध काल से है। काल का अर्थ होता है समय। काल से क्रिया के समय का पता व जानकारी मिलती है। जैसे नीचे दिए गए चित्रों को देखिए और समझिए। माली पौधों को पानी दे रहा है, काम हो रहा है। सर्कस का शो हुआ था, काम हुआ था। मोहन स्कूल जाएगा, काम होगा। क्रिया के जिस रूप से उसके होने या करने के समय की जानकारी मिलती है, उसे काल कहते हैं। काल के तीन भेद होते हैं, वर्तमान, भूतकाल और भविष्यत काल। वर्तमान काल, क्रिया के जिस रूप से उसके वर्तमान में होने की जानकारी मिलती है, उसे वर्तमान काल कहते हैं। जैसे माता खाना बना रही है, सीमा पढ़ रही है, राजीव चित्र बना रहा है, आसमान में सूरज चमक रहा है। भूतकाल, क्रिया के जिस रूप से उसके बीते हुए समय में पूरा होने की जानकारी मिलती है, उसे भूतकाल कहते हैं। जैसे आलिया ने गीत गाया, रूपा पढ़ रही थी, श्याम ने पत्र लिखा। भविष्यत काल, क्रिया के जिस रूप से उसके आने वाले समय में होने की जानकारी मिलती है, उसे भविष्यत काल कहते हैं। जैसे पक्षी घोंसले से उड़ जाएंगे, हम सब कल मेला देखने जाएंगे, बाग में फूल खिलेंगे, शायद वर्षा होगी। अब आपने जाना। क्रिया के करने के समय को काल कहते हैं। काल के तीन भेद होते हैं, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्यत काल। जो समय अभी चल रहा है उसे वर्तमान काल, जो समय बीत गया है उसे भूतकाल और जो क्रिया आने वाले समय में होगी उसे भविष्यत काल कहते हैं। आओ अभ्यास करें। निम्नलिखित वाक्यों का काल पहचान कर उनके सामने लिखिए। निम्नलिखित वाक्यों के काल पहचान कर उन्हें सही कोष्ठक से मिलाइए। भविष्यत काल, क्रिया के जिस रूप से उसके आने वाले समय में होने की जानकारी मिलती है उसे भविष्यत काल कहते हैं। जैसे पक्षी घोंसले से उड़ जाएंगे, हम सब कल मेला देखने जाएंगे, बाग में फूल खिलेंगे, शायद वर्षा होगी। निम्नलिखित वाक्यों की पूर्ति वर्तमान काल की क्रिया से कीजिए। सही विकल्प पर सही लगाइए। नीचे लिखे वाक्यों को काल निर्देशानुसार बदल कर लिखिए।